नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Uttar Pradesh की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होंगे। निर्वाचन आयोग की तरफ से चुनाव तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन समाजवादी पार्टी ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली हैं। समाजवादी पार्टी ने उपचुनावों में जीतने के लिए अपनी कमर भी कस ली है और इसी को लेकर जहां लोकसभा सदन के अंदर akhileshyadav और अवधेश प्रसाद की जोड़ी ने तहलका मचाया, जहां उत्तर प्रदेश की कई समस्याओं को उठाया, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर भी साबित होते हुए नजर आए और यही जोड़ी सीधा निकलकर लखनऊ पहुंच जाती है और लखनऊ में सपा कार्यालय में एक बड़ी बैठक का आयोजन किया जाता है, जिसमें जिला अध्यक्ष, पदाधिकारी और समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ सांसदों, वरिष्ठ विधायकों संग एक बड़ी मीटिंग की जाती है और इस मीटिंग में ये तय किया जाता है कि 2027 का विधानसभा चुनाव और उत्तर प्रदेश में होने वाला उपचुनाव जो 10 सीटों पर होगा, आखिरकार इस पर किस चेहरे पर मोहर लगाई जाए। इस बीच में देखा जाए तो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhileshyadav यादव समुदाय के तहत यहां पर वोट हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि करहल विधानसभा सीट 10 विधानसभा सीटों में से अहम करहल विधानसभा सीट मानी जाती है, क्योंकि करहल विधानसभा सीट akhileshyadav की जिताई हुई सीट है और समाजवादी पार्टी का गढ़ है। ऐसे में akhileshyadav की करहल विधानसभा सीट का जिक्र करें तो 1.5 लाख के करीब यहां पर यादव समुदाय की आबादी आती है। इसके बाद बात करें तो यहां पर अति पिछड़ा, दलित, ब्राह्मण, मुस्लिम यहाँ पर लगभग 30 से 50 हजार के करीब देखा जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा आबादी यहाँ पर आपको 1.5 लाख के करीब यादव समुदाय की नजर आएगी। ऐसे में akhileshyadav के तहत मंथन किया जा रहा है। अब ये भी चर्चाएं हैं कि क्या विधायकों की तरफ से सहमति किस चेहरे पर नजर आएगी, क्योंकि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव shivpalyadav के जरिए aparna yadav को ऑफर दिया जा रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में अनुजेश प्रताप सिंह का नाम करहल विधानसभा सीट पर आगे किया जा रहा है, लेकिन aparna yadav का नहीं। ऐसे में क्या aparna yadav को सपा से जो ऑफर मिल रहा है, तो क्या विधायकों की सहमति भी बनती हुई नजर आएगी और क्या aparna yadav सपा के टिकट से करहल का विधानसभा चुनाव लड़ सकती है? क्या ऐसा हो सकता है? क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।